दिल्ली से ISIS आतंकी रिजवान अली गिरफ्तार। NIA की वांटेड लिस्ट में तीन लाख का इनामी था। 2023 में पुणे पुलिस की कस्टडी से भागा था। दिल्ली में स्वतंत्रता दिवस समारोह से पहले दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने शुक्रवार 9 अगस्त को ISIS के एक आतंकी को गिरफ्तार किया है। उसकी पहचान रिजवान अली के रूप में हुई है। रिजवान दिल्ली के दरियागंज का रहने वाला है। पुलिस के अनुसार रिजवान ISIS के पुणे मॉड्यूल का हिस्सा था और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की मोस्ट वांटेड लिस्ट में शामिल था। वो जुलाई 2023 में पुणे पुलिस कस्टडी से भागा था। NIA ने रिजवान पर तीन लाख रुपए का इनाम रखा था। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक रिजवान को आज सुबह दिल्ली फरीदाबाद बॉर्डर से हथियारों और गोला बारूद के साथ पकड़ा गया है। स्वतंत्रता दिवस से पहले राजधानी में उसकी मौजूदगी की जांच की जा रही है। उसके खिलाफ यूएपीए के तहत केस दर्ज किया गया है। NIA ने आतंकी हमलों में फरार वांटेड के साथ रिजवान अली की तस्वीर भी जारी की थी। इनमें कुल चार आतंकी थे। इनमें से मोहम्मद शहनवाज को पिछले साल सितंबर में गिरफ्तार किया गया था। अब्दुल्ला फयाज उर्फ डायपर वाला अभी फरार है। तलहा लियाकत को लेकर अभी जानकारी नहीं है। रिजवान के नेटवर्क को खत्म करने के लिए दिल्ली पुलिस की छापेमारी जारी है। दिल्ली में 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के कार्यक्रम से पहले रिजवान की गिरफ्तारी अहम मानी जा रही है। दिल्ली पुलिस ने सड़कों पर आतंकियों के पोस्टर लगाए। एक दिन पहले गुरुवार 8 अगस्त को दिल्ली पुलिस के जवानों ने खान मार्केट के पास अलकायदा और खालिस्तान से जुड़े आतंकियों के पोस्टर लगाए थे। पोस्टरों में 15 आतंकियों का जिक्र है, जिनमें से छह अलकायदा से जुड़े हैं। अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की तैयारियों के चलते राजधानी दिल्ली में पुलिस समेत अन्य सुरक्षा बल अलर्ट पर हैं। 15 अगस्त को दिल्ली स्थित लाल किले से प्रधानमंत्री देश के नाम संबोधन देंगे। ये स्वतंत्रता दिवस पर आयोजित होने वाला देश का सबसे बड़ा कार्यक्रम माना जाता है। ऐसे में सुरक्षा बल राजधानी के चप्पे चप्पे पर कड़ी निगरानी रख रहे हैं।